Hello everyone, hi, this is Ashutosh Mishra from GoLive eTechnology India Private Limited. आज मैं आपके लिए एक क्वेश्चन का आंसर लेके आया हूँ। कई लोगों ने मुझसे, बहुत सारे मेरे खुद के कस्टमर्स ने पूछा कि सर हम अपने पैनल से LapTop को कैसे कनेक्ट करें, अपने फ़ोन से कैसे कनेक्ट करें, ये सारे क्वेश्चंस हैं। तो मैंने सोचा कुछ इस पे वीडियोस बनाई जाएं। कई बार मैं भी कुछ कॉल्स इस टाइप की नहीं ले पाता, तो मैं नहीं चाहता कि किसी भी कस्टमर में, किसी भी पर्टिकुलर पर्सन में एक डिस्ट्रस्ट आए हमारी GoLive_eTechnologies के लिए। इसीलिए मैंने सोचा कि इन छोटे-छोटे प्रॉब्लम्स की मैं आपके लिए वीडियोज़ बनाऊँगा, ताकि आपको कोई भी ऐसी प्रॉब्लम आए तो आप उसका सोल्यूशन मेरे से ले सकते हैं। Even I request you all that अगर ऐसी कोई भी समस्या हो जो आपके इक्विपमेंट से रिलेटेड हो रिगार्डिंग स्टूडियो, तो आप मुझे उसमें अपने कमेंट में पोस्ट कर सकते हैं। अगर उसकी रिलेवेंट इंफॉर्मेशन मेरे पास हुई then I will definitely get back to you with the next video. Thank you. आज मैं आपको बताने वाला हूँ सबसे पहले कैसे हम LapTop को कनेक्ट करते हैं पैनल से। देखिए क्या गड़बड़ होती है। हमें करना क्या होता है, अपने LapTop को HDMI cable से कनेक्ट करना होता है। फिर हम कई बार देखते हैं कि हमारा डिस्प्ले डिटेक्ट नहीं हो रहा। उस सिचुएशन में हमें अपनी डिस्प्ले सेटिंग पे जाके एक्सटेंडेड डिस्प्ले करना होता है, काम हो जाता है। इतना करने के बाद भी आप एक चीज़ ऑब्जर्व करेंगे, हो सकता है टच रिस्पॉन्स ना काम करे, बिकॉज आपको कनेक्शन के लिए दो केबल यूज़ करनी पड़ती है। एक HDMI cable जिसका एक सिरा आपके LapTop में लगा होगा, दूसरा सिरा आपके पीसी में या आपके पैनल पे लगा होगा। नेक्स्ट पार्ट आपको टच केबल जिसका यूएसबी पार्ट जो होगा वो आपके LapTop में लगा होगा और टच वाला पार्ट आपके पैनल में लगा होगा। जब यही ये पूरा कनेक्शन होगा तभी आपका टच सेंसिंग वर्क करेगा। आज मैं आपको ये प्रॉपर वे से करके दिखाता हूँ और दोनों केबल्स भी बताऊंगा कौन कौन सी केबल क्या क्या है। सबसे पहले आपको मैं यहाँ मेरा LapTop में ले आता हूँ, आपके सामने कुछ चीज़ें दिखाता हूँ। केबल्स बेसिकली ये HDMI cable होती है, आप देख सकते हैं। आई होप सो इसका ये कुछ इस टाइप से दिखती है। आई होप सो ये विजिबल होगी आपको, कुछ ऐसा इसका इंटरफेस होता है। दो साइड से ये HDMI होती है। हमें करना क्या होता है, हमारे LapTop से, ये हमारा मेरा LapTop है, शायद आपको दिख रहा हो। यहाँ पे हमें करना क्या होता है, कुछ चीज़ें ध्यान रखनी होती है। सबसे पहले मैं क्या करूँगा, अपने LapTop में इसका एक HDMI part connect करूँगा, एक सिरा। फिर जनरली जो पीसी होते हैं, पैनल होते हैं, उनके बैक साइड में एंड्रॉयड वाले जो पोर्ट होते हैं उसकी HDMI part में आप इसको कनेक्ट करें। यहाँ पे जो मेरा पैनल है इसके फ्रंट में भी पोर्ट है HDMI नाम से, तो ये मैंने इसमें कनेक्ट कर दिया। अब आप देख सकते हैं इसमें पूरे मेरे LapTop का डिस्प्ले विजिबल हो जाएगा। ये मेरे LapTop का डिस्प्ले है, बट अभी इसमें टच सेंस देखिए काम नहीं कर रहा, कोई टच सेंस का कोई रिस्पॉन्स नहीं आ रहा। तो एक और केबल कनेक्ट करनी पड़ती है। वो केबल कौन सी है, जिसे टच केबल कहते हैं, जिसका एक सिरा तो नॉर्मल हमारा यूएसबी इंटरफेस होता है, जैसा कि हम एज यूजुअल देखते हैं। I hope so it is perfectly visible. और दूसरा सिरा कुछ ऐसा दिखता है, ये टच साइड, ये आपके पैनल में कनेक्ट होता है, ये आपके LapTOP में कनेक्ट होता है। याद रखें पैनल में कुछ पोर्ट्स होते हैं, अगर एच डी एम आई 1 में कनेक्ट कर रहे हैं आप एच डी एम आई अपनी, तो टच 1 में कनेक्ट करें तभी काम बनेगा। एच डी एम आई 2 में कनेक्ट कर रहे हैं तो टच 2 में करें। कुछ पैनल्स में एच डी एम आई 3 ऑप्शन है तो टच 3 में करें। यहाँ पे मेरे सामने एक एच डी एम आई केबल मैं कनेक्ट कर चुका हूँ, ये टच पोर्ट है, मैंने इस पर इसको कनेक्ट कर दिया। अब दूसरा हिस्सा मैं अपने LapTOP से कनेक्ट कर रहा हूँ। अब ये कनेक्ट होने के बाद टच सेंस काम करने लग जाएगा। आप देख सकते हैं right now touch sense is working fine. अब मैं इसको ओपन करता हूँ तो आप देख सकते हैं अब मेरा LapTOP इससे कनेक्टेड है। ईजिली मैं इसे एसेस कर सकता हूँ, सारी चीज़ें मैं चाहूँ इस स्क्रीन पे मार्क करना तो वो सब मैं कर सकता हूँ। पासवर्ड डालने का इंटरफेस आपको यहाँ नहीं मिलेगा, पासवर्ड आपको डायरेक्ट अपने LapTOP में ही डालना होगा। मैं यहाँ इसका पासवर्ड डाल देता हूँ अपने LapTOP में जाके। Now the display is open. अब मैं इसमें कुछ करना चाहूँ, ये मेरी एग्जिस्टिंग डिस्प्ले है, कोई फाइल, लेट सपोज मैंने फाइल एक्सप्लोरर पे क्लिक किया, मैंने LapTOP को अब टच भी नहीं किया, मेरे कंप्यूटर का डिस्प्ले आपके सामने पूरी तरह से ओपन हो गया है। अब मैं यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स पे क्लिक करता हूँ, डॉक्यूमेंट पार्ट ओपन हो गया है, जितने भी फोल्डर्स हैं सारे मैं ओपन कर सकता हूँ। तो इस तरह से हम अपने पूरे LapTOP को टच सेंस में काम कर सकते हैं, यानी कि आप अपने पीसी का इस्तेमाल करके बिना, अगर आपके पास ओपीएस नहीं है तो अपने LapTOP को कनेक्ट करके भी काम कर सकते हैं। बट क्यों लोग पीसी लेते हैं इन बिल्ड वाला, रीज़न क्या होता है? अगर आप देख रहे होंगे कि जब मैं इसे इस्तेमाल करता हूँ, मेरा LapTOP आई फाइव बेस्ड है, चार जी बी रैम है इसमें, one twenty eight G B, sorry, one T B S S D है, यानी इतना कॉन्फ़िगरेशन होने के बाद भी यहाँ पे 20 से पैंतीस मिनट का मिली सेकेंड का रिफ्रेश रेट आता है। बट अगर उसी जगह हम ओपीएस लगाते हैं तो वहाँ 10 से 15 मिली सेकेंड का रिफ्रेश रेट आता है, जिस वजह से हमारा टच रिस्पॉन्स बहुत फास्ट वर्क करता है। तो ये एक बेसिक डिफरेंस होता है। और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये 4K डिवाइस है, मेरा LapTOP जो है वो FHD है, इसी वजह से डिस्प्ले भी मुझे थोड़ा कम अच्छी क्वालिटी में मिल रहा है। और जब हमारा अंदर ओपीएस होता है 4K OPS, तो उस सिचुएशन में उसका डिस्प्ले भी और ज़्यादा क्वालिटी वाला होता है। तो ये था पूरा कैसे LapTOP को कनेक्ट करें, कौन सी केबल लगाएं, क्या प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। मैं एक आपको चीज़ और बता रहा था कि अगर मान लेते हैं एक बार में डिटेक्ट नहीं होता, हालांकि यहाँ डिटेक्ट हो गया है, बट मैं आपको बताता हूँ नहीं होता तो क्या करना है। अपना राइट क्लिक करिए अपनी LapTOP पे, ये काम आपको LapTOP पे करना है, स्क्रीन विजिबल है, आपको समझाने के लिए मैं ऐसा कर रहा हूँ। डिस्प्ले सेटिंग पे जाइए, डिस्प्ले सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शंस नज़र आते हैं। अगर आपका डिटेक्ट नहीं हो रहा है डिस्प्ले तो अपने LapTOP में यहाँ पे एक्सटेंडेड डिस्प्ले ऑप्शन होता है, उस पर आप क्लिक कर लें, आपका काम हो जाएगा। और इजी एडवांस डिस्प्ले, इन सारी इन्फॉर्मेशन से यहाँ से आप काम कर सकते हैं। तो इस तरह से आप पूरी तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं अपने LapTOP को कनेक्ट करने में। कोई भी समस्या है, कोई भी दिक्कत है, still you have any doubt, feel free to contact us. Thank you. This is Ashutosh Mishra from GoLive. Thank you.